हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। अगर आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, साथ में बेल को दबाना ना भूलना और साथ ही में टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा में फॉलो कर सकते हो। कोई भी अगर आपके क्वेश्चंस हो गए तो वहाँ मेरे से आप पूछ सकते हो। तुरंत रिप्लाई नहीं कर पाऊँगा, लेकिन हाँ चार पाँच दिनों के अंदर रिप्लाई कर दूँगा, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों Urja Global latest news. और दोस्तों ऊर्जा ग्लोबल के ऊपर आपको क्या करके चलना चाहिए, राइट, एक बार देख लेते हैं। एक डिटेल एनालिसिस वीडियो ये होगा। तो कुछ क्वेश्चन है जैसे मैंने लिखे हुए थंबनेल में, क्या फ्रेश बाय कर लूँ, ये बहुत नॉर्मल क्वेश्चन पूछा जाता है, कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है ऊर्जा ग्लोबल के ऊपर। और मैंने होल्ड किया, क्या करूँ, और इसके टारगेट क्या पंद्रह रुपये सच में स्टॉक आने वाला है, एक बार देख लेते हैं। छोटा सा वीडियो होगा, तो अगर कुछ भी पसंद आएगा तो लाइक शेयर पक्का करना और कमेंट करके बताना कि कैसा लगा वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एनालिसिस। दोस्तों सबसे पहले आपको मैं चार्ट दिखाता हूँ ऊर्जा ग्लोबल का। इसमें थोड़ा आपको बताना चाहता हूँ क्या स्टॉक सस्ता है, ये क्वेश्चन आप अपने आप से पूछो, राइट। तो ये क्वेश्चन जब मैंने अपने आप से पूछा तो मुझे क्या दिखा चार्ट में, मैं आपको पहले वो समझाता हूँ, फिर उसका आपको आंसर भी दूंगा। दोस्तों जैसे आपको पता है पचास पैसे सत्तर पैसे के आसपास स्टॉक ने लो लगाया था मार्च अप्रैल के आसपास, और स्टॉक ने ऑल टाइम हाई लगाया, मतलब अभी लास्ट मंथ ही ग्यारह और दस रुपये के आसपास, ठीक है, दस रुपये मैं मान के चल लेता हूँ, मतलब आपका स्टॉक ऑलमोस्ट नौ सौ परसेंट का हो गया, मतलब नौ सौ परसेंट की रिटर्न देके गया और नौ गुना हो गया, ठीक है। और दोस्तों ये जो स्टॉक इतनी बड़ी मूव आई है, ये आई थी just because of right issue, ठीक है, राइट इशू आने वाला है, ठीक है, उन्होंने फैसला ले लिया है, ठीक है, किसके, इनके मैनेजमेंट ने। तो ये खबरों के वजह से स्टॉक भाग रहा था। तो अगर मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि ये खबर कब आउट हुई थी, सबसे पहले आप वो देख लो। तो दोस्तों जब मैं गूगल में ऊर्जा ग्लोबल का राइट इशू मारता हूँ सर्च, तो मुझे सबसे पुराना आर्टिकल जो मिलता है वो मिलता है सोलह जून के आसपास, ठीक है। इन्होंने क्लियर लिखा है Urja global limited board to consider right issue of equity share, ठीक है, कंसीडर कर रहे हैं। उस समय स्टॉक का प्राइस चल रहा था आपका दो रुपये नब्बे पैसे के आसपास जब इन्होंने कंसीडर किया था। तो सो दोस्तों आप खुद सोचो, जब स्टॉक का राइट इशू कंसीडर किया गया था तो उस समय दो रुपये नब्बे पैसे के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा था, और आज की डेट में सात रुपये से ऊपर ही स्टॉक ट्रेड कर रहा है, राइट, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। ऑलमोस्ट आपका पैसा या मतलब राइट इशू आने से पहले स्टॉक ऑलमोस्ट आपका तीन गुना हो गया, ढाई गुना बोल सकते हो, ठीक है। तो आप खुद बोलो कि ये स्टॉक आपको रीजनेबल प्राइस रीजनेबल प्राइस में मिल रहा है, मेरे हिसाब से उसका आंसर नहीं है। मेरे हिसाब से आपको रीजनेबल प्राइस में स्टॉक अभी नहीं मिल रहा है। तो आपका आंसर मिल गया, क्या मैं फ्रेश बाय कर लूँ? तो भाई अभी आपको बाय नहीं करना है मेरे हिसाब से, ठीक है। और दूसरा क्वेश्चन आता है, मैंने होल्ड किया हुआ है। अब क्वेश्चन ये आता है कि आपने किस प्राइस में होल्ड किया है। अगर आपने भी इसी प्राइस के आसपास होल्ड किया है, दो नब्बे, तीन रुपये, साढ़े तीन रुपये, तो ठीक है, आप वेट करो। लेकिन अगर आपने सात रुपये, आठ रुपये के लेवल्स में बाई किया है तो उसका आंसर आपको पता चल चुका होगा कि आपको क्या करना है, ठीक है। अब बात करते हैं इसके टारगेट पंद्रह रुपये आएंगे, ठीक है, और कैसे आएंगे वो एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है। और दूसरी बात, इसकी आजकल की लेटेस्ट न्यूज़ क्या है वो भी देख लो। तो लेटेस्ट खबर इसकी दोस्तों ये है, मैं आपको थोड़ा लेके चलता हूँ पास्ट में। ये देख सकते हो आप, ये कुछ राइट इशू की डिटेल है, ये राइट इशू की डिटेल है, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो अलॉटमेंट होना है, मतलब जो डेट, एक सेकेंड है, तो दोस्तों जो डेट ऑफ लिस्टिंग अगर आप देखते हो तो वो है बाईस फैब की, ठीक है। जो राइट इशू की डेट है वो आनी है आपकी बाईस फरवरी को, मतलब कल की दो दिन के बाद की डेट है, ठीक है। तो दो दिन के बाद की एक डेट है। अगर मैं अगर आपको लेटेस्ट खबर दिखा, लेटेस्ट खबर दोस्तों ये चल रही है, मैंने ये हाल फिलहाल का आर्टिकल है दो, दो दिन पहले का, देख सकते हो अठारह फैब को उनकी बैठक थी, ठीक है। इन्होंने एक जो मेन पॉइंट इसमें है दोस्तों देख सकते हो, दूसरा पॉइंट इसमें क्या लिखा हुआ गया है, इसमें लिखा ये गया है कि consider and approve the business plan of subsidiary companies like Urja digital digital world limited, Urja battery limited और Sahu minerals and property limited. तो मतलब इनके ऊपर इनका जो बिजनेस प्लान था प्लान था वो बीएसई ने अप्रूव कर दिया है, ठीक है। तो एक अच्छी खबर स्टॉक के लिए नज़र आती हुई आ रही है। लेकिन अगर ये अच्छी खबर है तो क्या स्टॉक को आपको अब स्टॉक को बाय कर ले, कर लेना चाहिए? ये क्वेश्चन अब एक और आता है कि ऊर्जा ग्लोबल को भाई अगर मैं बाय कर लूँ क्या अब? नहीं करना है अभी भी, क्यों नहीं करना है उसका आंसर आपको मैं दिखाता हूँ क्यों नहीं करना है। देखिए अब आंसर देता हूँ आपको क्यों स्टॉक को बाय नहीं करना है। तो दोस्तों देखिए मैं आपको चार्ट खोलता हूँ, ये चार्ट खुला हुआ है, ठीक है। आपको मैं इतना समझ आ गया कि स्टॉक ऊपर क्यों गया, ठीक है। अब ये आपको महंगा में मिल रहा है तो बहुत क्लियर सा क्लियर कट आंसर है कि अभी महंगे में मिल रहा है आपको। तो अब आपको करना चाहिए वेट, ठीक है। वेट क्यों करना चाहिए आपको बता देना चाहता हूँ। तीन हफ्ते पहले ही मैंने आपको वीडियो बनाया था, बहुत क्लियर कहा था कि अगर स्टॉक आपको छः रुपये में मिलता है तो बाई कर लेना। स्टॉक ने अभी तक छः रुपये का लो नहीं टच किया है, टेस्ट नहीं किया है, ठीक है। तो एक क्लियर पॉइंट हो गया कि छः रुपये एक अच्छा खासा सपोर्ट एरिया, वहाँ बाई कर सकते हैं। दूसरा कि अगर आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है स्टॉक को बाई करने की, तो मेरे हिसाब से अभी बाय मत करो। ये स्टॉक अब थोड़ा ना कंसोलिडेशन फेज में जाएगा, क्योंकि जो चीज़ होनी थी ना, राइट इशू आना था, सब कुछ होना था, वो हो चुका है। ये स्टॉक देख सकते हो आज से दो रुपये से छः रुपये सात रुपये हो चुका है। बात को समझो, जो चीज़ होनी थी वो हो चुकी है, प्राइस में वो इम्पैक्ट दिख रहा है, रिजल्ट आ रहा है प्राइस में, ठीक है। अब उसका वेट करो जिस चीज़ के लिए उन्होंने राइट इशू लेके आए हैं, मतलब ग्रोथ के लिए। अगर कंपनी में ग्रोथ नज़र आती है तो हम बाय करेंगे, अगर कंपनी में ग्रोथ नज़र नहीं आती तो स्टॉक को हम बाय नहीं करेंगे, ठीक है। दोबारा से फिर स्टॉक अपनी औकात में आ जाएगा, जो आपको पता है इसकी औकात क्या थी, ठीक है, बताने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रही है तो मैं चार्ट के माध्यम से आपको ऊर्जा ग्लोबल के best price, best stop loss, best target बता देता हूँ, ठीक है। और ये भी बता देता हूँ कि थंबनेल में मैंने जो लगाया Urja global target at the rate fifteen, ये क्यों लगाया वो भी आपको अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ, तो थोड़ा और सब्र करो। दोस्तों देखिए मैं आपको पहले समझाता हूँ कि ये स्टॉक अगर अगर हाल फिलहाल में आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, बाय करने का मन कर रहा है, ठीक है, अंदर से इचिंग आ रही है, तो देखो मैं आपको दो व्यू बता रहा हूँ, दोनों व्यू ढंग से सुन लो, ठीक है। अगर आपको लॉन्ग टर्म स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करनी है, लॉन्ग टर्म मतलब अगर आपको लग रहा है कि स्टॉक सच में पंद्रह रुपये चले जाएगा, ठीक है, और पचास रुपये चले जाएगा, सौ रुपये चले जाएगा, तो अगर आपको लग रहा है ना, ये लग रहा है अभी, ठीक है, ये इसका कंफर्मेशन आएगा इसके रिजल्ट के बाद, ठीक है, और रिजल्ट किसी को नहीं पता, ये रिजल्ट पता है इसके मालिकों को। तो आप यहाँ खेलते हो छोटा सा गेम, गेम क्या खेलना है आपको, वेट करना है, ठीक है। आप यहाँ कहीं इसको एंट्री मत करो, ठीक है, यहाँ कहीं एंट्री ना करके आप लॉन्ग टर्म अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो आप वेट करो जब तक ये ब्रेकआउट नहीं हो जाता, जो इसका लास्ट हाई है, जब तक ये ब्रेकआउट नहीं हो जाता, मतलब इसके ऊपर वो क्लोज नहीं कर देता, ठीक है। तो हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे ब्रेकआउट की स्ट्रेटजी, मतलब हम वेट करेंगे स्मार्ट ट्रेडर की तरह, स्मार्ट ट्रेडर की तरह थिंक करेंगे कि हमें वेट करना, अगर हमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है तो हम वेट करेंगे, ठीक है। तो हम वेट करेंगे लॉन्ग टर्म के लिए, जब तक नौ रुपये तिरपन पैसे के ऊपर क्लोज नहीं कर देता, मैं स्टॉक को बाई नहीं करूँगा लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आपको लग रहा है कि स्टॉक सच में पचास रुपये चले जाएगा, और, और अगर आपको नहीं लग रहा स्टॉक नहीं जाएगा पचास रुपये पंद्रह रुपये, तो आप क्या करोगे, उनको उनके लिए बता रहा हूँ जिन्होंने यहाँ के स्टॉक को बाई किया, कहाँ कहीं आठ रुपये, नौ रुपये, दस रुपये बाई किया है, ठीक है, इसके यहाँ कहीं आसपास बाई किया मान लीजिए, ठीक है, साढ़े सात मान लीजिए। तो मैं आपको बोल रहा हूँ अगर आपने यहाँ कहीं बाई किया है तो आप अगर ये स्टॉक, ये जो लो दिख रहा है ना आपको, कहने का लो, ये लो दिख रहा है, ये अगर जैसे ब्रेक होता है ना सात रुपये तीस पैसे के आसपास क्लोज करता है, आप अपनी पोजीशन स्क्वायर अप कर लेना, फिर ये आपको जो नेक्स्ट टारगेट है उस चार रुपये के दिखा देगा। कितने रुपये के? चार रुपये के। ये मैंने लाइन जो फ्लॉट करके चार रुपये निकल के आती है, ठीक है भाई। आपको मैं हर चीज़ का सिनेरियो बता रहा हूँ, जिसने शॉर्ट टर्म में बाई किया, जिसने लॉन्ग टर्म में बाई किया, और नीचे के क्या लेवल्स हो सकते हैं, ऊपर के क्या लेवल्स हो सकते हैं, ठीक है। तो आपको एकदम सेफ खेलना है। अगर आपने हाल फिलहाल में बाई किया है तो आप चार रुपये में स्टॉक को बाय करना। अगर ये स्टॉक सात रुपये पैंतीस पैसे के नीचे स्लिप कर जाता है, क्लोज कर जाता है, और मुझे लगता है पर्सनली ये कर सकता है, क्योंकि जो स्टॉक में न्यूज़ आनी थी वो आउट हो चुकी है। अब इस स्टॉक में अच्छी खबर आएगी जब स्टॉक के प्रॉफिट आएंगे, ग्रोथ आएगी, कंपनी को कंपनी को वो आपके प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, तब ये कंपनी ऊपर बढ़ेगी, ठीक है। जितना बढ़ना था र्यूमर्स के बेसिस में, राइट इशू के बेसिस में, ये भाग चुका है। अब ये नहीं भाग सकता, अब ये रुकेगा, ठीक है। अब रुकेगा चार और छः रुपये के लेवल्स में। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा, सबके आपके आंसर मिल गए होंगे, और ऊर्जा ग्लोबल की लेटेस्ट खबर ही पता चल चुकी होगी, और आपको पता चल चुका कि आपका बाय प्राइस क्या है और आपका टारगेट क्या है, ठीक है। एक बार दोबारा ख़त्म कर देता हूँ, ये बता देता हूँ दोबारा से कि स्टॉक को आप बाय करके चल सकते हो लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए। नौ रुपये तिरपन पैसे के ऊपर सेफ गेम खेलना है, फंसना नहीं है। जैसे नौ रुपये तिरपन टूटेगा हम बाय करके चल लेंगे। अब आप बोलोगे सर नौ तिरपन हमें मिलेगा नहीं, मिलेगा, आपको वेट करना मिलेगा। फिर हम अगर नौ तिरपन के ऊपर क्लोज कर देता है तो हम वेट करेंगे पंद्रह रुपये के टारगेट के लिए, ठीक है। वो तब की तब, वो तब की तब होगा, जब ये आएगा तो मैं भी खुद आपको अपडेट कर दूंगा। बाकी अगर आपने शॉर्ट टर्म में बाई किया है तो स्टॉक अगर सात रुपये के नीचे जाता है तो आप अपनी पोजीशन स्क्वायर अप कर लेना, वही आपके लिए बेहतर होगा और आपका स्टॉप लॉस रहेगा फिर, और आपका फिर जो टारगेट रहेगा नीचे का चार रुपये साठ पैसे। अगर किसी को नीचे बाय करना है, नीचे मतलब एवरेज करना है, वो सबसे बेस्ट प्राइस होगा चार रुपये और छः रुपये का सबसे बेस्ट प्राइस होगा एवरेज करने का। उससे पहले एवरेज करने की बिल्कुल भी मत सोचना दिमाग में, ठीक है। तो भाई ये मेरा था ऊर्जा ग्लोबल के ऊपर लेटेस्ट खबर, लेटेस्ट न्यूज़ और शेयर प्राइस टुडे, और ये मेरा छोटा सा रिव्यू। आशा करता हूँ ये रिव्यू थोड़ा भी पसंद आया तो भाई लाइक कर देना, शेयर कर देना, और मैं ये वीडियो को एडिट नहीं करूँगा, ऐसे डाल दूँगा, तो कुछ गलतियाँ हुई होगी तो माफ़ी चाहूँगा। और मुझे बताओ कि आपको ऐसे रो एंड रियल वीडियोस पसंद आते हैं या नहीं आते हैं, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि इसी फॉर्मेट में मैं अब काम करूँ, ठीक है। चलो बाय।